नमस्कार दोस्तों सेल्फ एल्फ चैनल में एक बार प्रिस्ट है आप सेभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बीलस से मोबाल रिचार्ज का काम कैसे करें इसके वारे में बताएंगे और कितना कमिशन बिलता यह भी आपको जीना है तो दोस्तों हमने अपना व्लेस का पूर्टल लोगइन कर लिया है यहां पर बीटूची सर्विस पर क्लिक करेंगे तो आपको पह अपशन भी लेगा ओबाल एड़एंड डिटी-एच रेचार्ज इस पर क्लिक करेंगे जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके साम यहां पर अपना मॉबाइल नम्मर डालूगा जो भी रिचार्ज करना है और उसके बाद यहां पर operator चूज कर लेना किस company का mobile number है यह उसके बाद state चूज कर लेना है कौन सी state का mobile number है यह तो आप अपने छेतर के अनुसार अपनी state चुन लें उसके बाद यहाँ पर recharge amount लिख देना है और proceed पर क्लिक कर देना है तो फिलाल मैं उनन चार्ज करना चाहता हूँ और proceed पर क्लिक कर देता हूँ तो यह देखे के are you sure to process okay कर देना है कैसे आप okay करेंगे तो कुछ देर यह पर क्रिया चलेगी उसके बाद आपको mobile number दखाई देगा operator name दखाई देगा circle name और recharge amount यह सारी details आपको दखाई देंगी आप एक बाद जाच लें अगर सब चीज़ सही है तो process to recharge पर क्लिक कर दें और अशिवाद okay पर क्लिक कर दें तो आपका mobile नंबर recharge हो जाएगा यह देखिए recharge successful लिखा आ गया है यहनी हमारा mobile recharge हो गया है अब हम इसको okay पर क्लिक कर देते हैं और देखते हैं कितना कमिसन हमको मिला है तो यह देखिए 49.50 पर हमारे wallet में sales balance बचा है recharge करने इस बहले 97 रुपे का balance था हमारे wallet में तो दोस्तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने 94 रुपे का recharge किया जिसमें मुझे 0.50 रुपे का करीब profit हुआ है यानी 3% का profit recharge पर मिल रहा है अब यह आप खुद ही देख लीजिए कि आपको recharge का काम VLS से करना चाहिए या नहीं इस वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो की जैन करी पसंद आयो तो like share करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe ने किया तो चैनल को subscribe करके गंटी की बटन को दबा लें जिससे कि आपको हमारे याने वाले सब वीडियो मिलती रहे हैं जो आपके काम के होती हैं मिलत अगली वीडियो तब तकी लामस्कार